पूर्षकार दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हमाच बात करने बाले आज के मीन रासी फल के बारे में कि आज का दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तों वीडियो आग monumentalाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राब करें और साथ मैं नोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर महत्पुन रासी फल पहुंच सके चलिए दोस्तों बात कर लेते कैसा रहीगा आप की रासी वालों का आज का दिन दोस्तों आज का दिन आपके लिए काफी बहत्रीन रहेगा हर कारिये में आप उसलता पाएंगे जिससे आपको कारिये छित्र और अपने नीजी जीवन में सफलता हासिल होगी हलाकि आपको अती उत्सामे आकर कोई भी गलत निरने लेने से बचना होगा जिया दोस्तों आज आप अपने कारिये पर पूरा दियान देंगे जो पीछे से कुछ कमी आ रही थी उन्हें भी दूर करने की आप आज कोशिस करेंगे जिया दोस्तों और अपने काम को समय पर और बहुत अच्छे तरीके से करने में आप पूरा दियान लगाएंगे, इससे आपको सकारत्मक नतीजे हजिलोंगे, साथी साथ अच्छे भोजन का भी आज आज आप आनन्द लेंगे, भाई भेनों का पूरा सियोग भी मिलेगा और घर में सुक्सा सांती भी बनी रहेगी, प्रेम जीवन में कुछ उतार चड़ाव रहेगा, लेकिन साधी सुदा, लोग अपने गिरस्त जीवन से खुश्ट नजर आएंगे, बिजनेस में भी आपको आज अनुकुल फल प्राप्त होंगे, बेवजे की यात्राई भी आज आपको करनी पड अपनी वानी पर नियंटरन रखने की बहुत जरूरत होगी, जी हां दोस्तो, किसी भी सूरत में छोटी मोटी बातों को तूल ना दें, सावदान रहें, वरना आपके बने बनाई काम बिगड जाएंगे, दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाल आपके उपर से कम हो सकता है, उन्हें भरोसा दिलाने के लिए कि आप उनसे बहुत प्यार कते हैं, उन्हें कोई अच्छा सा उपार दें और अपने साती से सम्मान पूरोग बात करें, जी हां दोस्तो, अब बात कर लेते हैं आपका विवसाय और कैरियर कैसा रहेगा, यद जातक इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी छेत्र में काम करते हैं, उन्हें अच्छे नतीजे हसिल होंगे, आज कारिये छेत्र में आपकी कारिये कुसलता से आपके सहकर्मी और वरिष्ट अधिकारी आपसे खुस रहेंगे, जी हां दोस्तो, इससे आपका मन बहुती परसन होग खुस होगा, आज नौकरी पैसा जातकों को भी अच्छे नतीजे हसिल होंगे, विद्यार्टियों के लिए भी यह समय काफी खुसनुमा रहेगा, उन्हें अपनी सफलता में काफी अच्छे अंक और अच्छी सफलता मिलेगी, अब बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसे करेगा, स्वास्त को लेकर आपको थोड़ा साधान रहने की जरूरत होगी, आपको कबज की बिमारी भी हो सकती है, अपने खान पान में आपको तरल पदार्तों को भी सामल करना चाहिए, वहीं खुद को फिट रखने के लिए आपको नियमित योग अब्यास और प्रनायम क आपको प्रनातिये.